जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। देन आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे होंगे और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी भी कर रहे होंगे। और उन बच्चों के उज्जवल भविष्य की बहुत बहुत शुभकामनाएं दे, शुभकामनाएं देना चाहता हूं जो निरंतर कमेंट बॉक्स में आंसर दे रहे हैं। और जो बच्चा पहली बार इस वीडियो को देख रहा हो वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करे, देन बेल आइकन दबाए ताकि उसे नोटिफिकेशन मिल जाए। और जो ये Smart Study फॉर्मेट में एक क्विक रिविजन फॉर्मेट में सारा चीज़ चल रहा है, डिटेलिंग प्लस क्वेश्चन जो Question Session Program के रूप में है, उसे जो है वो अच्छी तरह से निरंतर देखता रहे और उसकी तैयारी जो है वो बेहतर होते जाए, ताकि इससे जो इसमें जो फॉर्मेट रखा गया है, जो प्रश्न पूछे गए हैं और जो पूछे जा सकते हैं, उन सारे तथ्यों को इसमें रखा गया है, तो उसे अच्छी तरह से वो देख सके। ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए इन पर्सनैलिटी के बारे में जानें।
जो कि सदी के महानायक अमिताभ बच्चन जी के पिताजी हैं, स्वर्गीय हरिवंश राय बच्चन जी। वो कहते क्या है, अपनी परीक्षा के दृष्टिकोण से समझते हुए इसे समझना है, याद रखना है। अनदर देन इन अनिवन चीज़ें को, चीज़ों को याद नहीं रखना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ लिखा है कि लहरों को डर, मतलब लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और आपका कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। मतलब आशा ये है छात्रों कि याद रखिएगा कि प्रतियोगी परीक्षाओं में निरंतरता बनाना बहुत अनिवार्य है। मतलब कि किसी भी परिस्थितियों में याद रखना है हमें अपना जो हमारा सिलेबस है, जीएस का जो पोर्शन है, सारी चीज़ें हैं, चाहे वो जीएस से रिलेटेड हो या टेक्निकल चीज़ों से रिलेटेड हो, सारा चीज़ जो है उसकी निरंतरता ज़रूरी है। हर परिस्थितियों में किसी परिस्थिति को देख के खड़े रह जाने से जो है आप एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस नहीं पा पाएंगे। तो हमारा मुख्य उद्देश्य है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस पाना। तो याद रखिएगा अपना उद्देश्य हमें हमेशा याद रहना चाहिए। तो ये कह रहे हैं उसको अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेट करके समझना है। ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रारंभ करते हैं हमारा भारतीय इतिहास का सेगमेंट, ठीक है। हमारा विषय चल रहा है जो भारतीय इतिहास, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। मगध साम्राज्य इससे पहले हम पढ़ रहे हैं और अभी भी हम पढ़ेंगे मगध साम्राज्य के बारे में, लेकिन यहाँ थोड़ा ट्विस्ट है, ठीक है। अब उसको समझे कैसे, एक बार दिमाग में पिक्चर सेट करना है, ठीक है। याद रखिएगा कि 16 महाजनपद में सबसे शक्तिशाली साम्राज्य मगध साम्राज्य सामने आया, ओके। और इसका शक्तिशाली होना किस वजह से था? मगध साम्राज्य में प्रशासन करने वाले, शासन करने वाले राजाओं द्वारा। जैसे कि हमने पहले पढ़ा हर्यक वंश के बारे में, हर्यक वंश में बिंबिसार के बारे में पढ़ा, तो बिंबिसार के बारे में पढ़ने के समय में ये जाना कि बिंबिसार की नीति रही है अपना साम्राज्य विस्तार करना, मतलब कि मगध साम्राज्य अगर यहाँ स्थापित है तो वो चाहता था कि सारे जगह का क्षेत्र भी मेरा हो। उसने कई प्रकार की नीति अपनाई, पिछली कक्षाओं में मैंने अच्छी तरह से समझाया है, ठीक है। उसके बाद आपका हर्यक वंश के बाद शिशुनाग वंश आता है। शिशुनाग वंश भी जो है आपका सांस्कृतिक रूप से भी संपन्न करने लग गया किसको, आपका मगध साम्राज्य को। देन उसके बाद आता है नंद वंश। नंद वंश एक ऐसा वंश आया जिसने जो है आपका गैर क्षत्रिय होकर भी और आपका मगध साम्राज्य का विस्तार करते गया। उसके पश्चात एक ऐसा राजा आया जिसने मगध साम्राज्य का प्रशासन को, शासन को, दृष्टिकोण को केंद्रीकृत कर दिया, ठीक है। आपका चंद्रगुप्त मौर्य ने किसकी सहायता से, चाणक्य की सहायता से। तो अभी तक के क्या हो रहा है, मगध साम्राज्य कुल मिला के क्या हो रहा है, शक्तिशाली हो रहा है। उसके बाद याद रखिएगा जब ये अच्छी तरह शक्तिशाली हो गया तो आपका सामने आए मगध साम्राज्य के ब्राह्मण वंश, मतलब कि वैदिक धर्म का आगमन हो गया किसमें, मगध साम्राज्य में। इससे पहले क्या पढ़ा हमने, अजातशत्रु के बारे में अगर पढ़ें तो अजातशत्रु क्या था, बौद्ध धर्म का था, ठीक है। उसके बाद हर अगर मौर्य प्रशासन में, मौर्य शासन में या मौर्य काल में देखें तो मौर्य काल में ये देखेंगे कि आपका चंद्रगुप्त मौर्य जो थे वो जैन धर्म के थे। उसके बाद बिंदुसार आजीवक संप्रदाय के, जो कि मोखलीपुत्र गोसाल के मतलब शोभत में आके, मतलब उनके आचरण में आके आजीवक संप्रदाय अपनाए, जिसके संस्थापक मोखलीपुत्र गोसाल रहे, बताया मैंने। उसके बाद जो है अशोक, अशोक आते हैं तो अशोक जो है बौद्ध धर्म धारण कर लेते हैं। कैसे? कलिंग में इतना खून बह गया कि उनका जो है हृदय परिवर्तन हो गया, ठीक है भाई। उसके बाद आखिरी राजा आता है बृहद्रथ, और बृहद्रथ की हत्या कर देता है पुष्यमित्र शुंग, और शुंग वंश की स्थापना कर देता है। आइए आराम से और आसानी से अच्छी तरह से और इसे समझें। देखो भाई, नक्शे का उपयोग करेंगे इसके बाद, लेकिन यहाँ समझना है। सबसे पहले क्या देखा हमने, इससे पहले रिवाइज कर लेते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के थे और जैन धर्म के होने के साथ इनके जो है दरबारी कवि या इनके प्रधानमंत्री थे चाणक्य, और चाणक्य ने अर्थशास्त्र लिखा, जिसकी जानकारी जो है आपका <clears throat> जिसमें जानकारी मिलती है कि प्रशासन आपका कैसे किया, राजनीति विज्ञान का उसमें सारा उल्लेख है, जिसको हम पिछली कक्षा में पढ़े, ठीक है, कि सिस्टम कैसे बनेगा। तीर्थों के बारे में बताया था कि धम्म महामात सॉरी आपका समाहर्ता क्या होते हैं, है ना, तो सारी चीज़ें हमने पिछली कक्षाओं में अच्छी तरह से पढ़ा है। देन उसके बाद इन्होंने जो है जैन धर्म धारण कर लिए और जाके श्रवण बेलगोला में संलेखना विधि द्वारा अपने प्राण का त्याग कर दिए। संलेखना विधि क्या होती है? दुनिया के काया क्लेश से मुक्त होकर अन्न और जल का त्याग करके आपका प्राण को त्याग कर देना ही संलेखना विधि कहलाती है, जिससे कि आपका कैवल्य की प्राप्ति होती है, ठीक है। उसके पास पश्चात आपका बौद्ध धर्म में अच्छी तरह से, सॉरी जैन धर्म में अच्छी तरह से पढ़ा है, उसका भी वीडियो देख सकते हैं आप। देन उसके बाद आता है आपका बिंदुसार। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र, और इसे सारा जमा जुमाया चीज़ मिला है ना, इस प्रकार से समझा जा सकता है। और आपका ये जो है प्रशासन कर रहे थे, शासन कर रहे थे। इनके हुए दो पुत्र, एक का नाम था सुसीम और एक का नाम था अशोक। तो सुसीम को अब राजा के पुत्र हैं, तो राजा के पुत्र का दायित्व भी होता है कि वो जो है पिता की अच्छी तरह से हेल्प करे और उनका जो है जो राजपाट है वो अच्छी तरह से संभाले। तो क्या हुआ कि सुसीम को मिला कहाँ का अधिक आधिपत्य, सुसीम को मिला आधिपत्य आपका अधिकार जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में, और दूसरा पुत्र था अशोक, अशोक को मिला आपका अवंती वाला क्षेत्र, ठीक है, अवंती वाला क्षेत्र में ये शासन कर रहे थे। तो अवंती वाले क्षेत्र में अशोक शासन कर रहे थे और आपका कश्मीर वाले क्षेत्र में कौन शासन कर रहा था? सुसीम। लेकिन सुसीम के समय में विद्रोह हो गया और सुसीम संभाल नहीं पाया। तो बिंदुसार ने कहा मगध साम्राज्य से कि अशोक जाओ, देखो क्या स्थिति है, क्यों ऐसा हो रहा है, बड़े भाई का हेल्प करो। अब वहाँ बड़े भाई का हेल्प करने के लिए गए, विद्रोह को जो है समापन कर दिया और वापस आ गए। इनकी उपलब्धि और इनका जज्बे की वजह से जो है आपको क्या मिल गया, इन्हें प्रशासन, मौर्य प्रशासन इन्हें मिल गया, मतलब मौर्य का, मौर्य साम्राज्य के ये राजा बन गए, ठीक है, जो कि पिछली कक्षाओं में हमने पढ़ा अच्छी तरह से। उसके बाद एक अयोग्य शासक आता है, मैं हमेशा बोलता हूँ राज, रा, लास्ट वाला जो राजा होता है वो हमेशा अयोग्य होता है, और इनके सेनापति थे पुष्यमित्र शुंग, और इसकी जो है हत्या करके शुंग वंश की स्थापना की। और भारत में क्या आता है आपका ब्राह्मण वंश का उदय।
भारत में अब ब्राह्मण वंश शासन करेगा, मतलब कि वैदिक धर्म, भागवत धर्म का आप सामने को आपको सामना मतलब आपको सामने देखने को मिलेगा, जिसमें याद रखना है पुस्तकों से प्रश्न पूछता है, ग्रंथों से प्रश्न पूछता है और आपका इसके राइटर से प्रश्न पूछता है। तो बिल्कुल इन सारे राइटर्स को और सारे बुक्स को याद रखना है कि किस काल की ये पुस्तक रही है और कौन इसके राइटर रहे हैं, ठीक है। तो उससे पहले याद रखें ब्राह्मण वंश में क्या क्या पढ़ना है, इसे दिमाग में सेट करना है ताकि पढ़ने में आसानी हो कि अब अगले आने वाले जो Question Session Program होगा उसमें हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो शुंग वंश के बारे में पढ़ेंगे हम पहले, देन उसके बाद कण्व वंश के बारे में पढ़ेंगे, सातवाहन वंश के बारे में पढ़ेंगे और वाकाटक वंश के बारे में पढ़ेंगे। जो प्रश्न पूछे गए हैं उन्हें भी देखेंगे और जो पूछे जा सकते हैं उन तथ्यों को भी हमें दिमाग में रखना है ताकि हम जब पेपर हॉल में बैठे तो सारा हमारा प्रेशर है रिलीज हो और हम परीक्षा के दृष्टिकोण से अच्छी तरह से तैयार हो जाएं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ देख सकते हैं कि शुंग वंश की जानकारी कहाँ कहाँ से प्राप्त होती है। संस्थापक मालूम है, जैसे कि मैंने बताया आपको कि पुष्यमित्र शुंग जो है आपका बृहद्रथ की हत्या करते हैं, जो कि सेनापति थे किसके, मौर्य प्रशासन के, मौर्य काल मतलब मौर्य साम्राज्य के, ठीक है। तो पुष्यमित्र संस्थापक रहे। दिव्य वादन में जानकारी जानकारी मिलती है, बाणभट्ट की हर्षचरित में जानकारी मिलती है, तारकनाथ का विवरण में जानकारी मिलती है, सॉरी पतंजलि का महाभाष्य मोस्ट इंपॉर्टेंट शुंग वंश काल, शुंग वंश के काल में ही जो है आपका पतंजलि ने महाभाष्य लिखा था। और याद रखिएगा पुष्यमित्र शुंग के दरबारी कवि थे पतंजलि, और इन्होंने ही जो है आपका जब पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ करवाए तो इन्होंने ही उसका नेतृत्व किया और सारे जितने भी आपका मतलब कर्मकांड होते हैं उनको इन्हीं ने संपादित किया, ठीक है। मतलब इन्हीं के द्वारा जो है आपका संचालित किया गया, इस प्रकार से समझा जा सकता है, ठीक है। तो ये याद रखना जरूरी है, पतंजलि का महाभाष्य। गर्गी संहिता, गर्गी संहिता याद रखना है। फिर कालिदास का मालविका अग्निमित्र, पुष्यमित्र शुंग के पुत्र अग्निमित्र की कहानी है इसमें, ठीक है। लव स्टोरी एक्चुअली है, मतलब आपका कालिदास को शेक्सपियर बोलते हैं ना भाई भारत का, तो इसीलिए जो है इनकी कहानी के बारे में हम पढ़ेंगे, आराम से आगे में देखेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो याद रखना है कालिदास की मालविका अग्निमित्र, और याद रखना है मनुस्मृति। क्या मनु, अरे आधा इंग्लिश आधा हिंदी हो गया, मनुस्मृति आपका ये शुंग वंश में ही लिखी गई, ठीक है, जो कि आपका एक विधि विधान की किताब है। आगे बढ़ते हैं ये, जिसकी चर्चा पिछली कक्षा में मैंने की है। तो आइए देखते हैं पुष्यमित्र शुंग के बारे में जाने तो जैसे कि मैंने बताया कि मौर्य वंश के आखिरी राजा बृहद्रथ की इसने हत्या की और भारत में ब्राह्मण वंश का उदय हुआ, मतलब वैदिक धर्म, वैदिक धर्म या आपका भागवत धर्म का उदय हुआ। उसके बाद देखते हैं कि पुष्यमित्र मौर्यों का सेना का सेनापति थे, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये सारी चीज़ें बता चुका हूं, तो एक बार और समझ सकते हैं कि पुष्यमित्र शुंग जो क्या थे आपके मौर्य साम्राज्य के सेनापति थे। उसके बाद जो है राजधानी विदिशा, मैंने बताया, अगर नहीं बताया तो याद रखना है कि मगध साम्राज्य का अगर गैर क्षेत्रीय राजा अगर किसी राजवंश किसे कहा जाएगा तो आपका सबसे पहला गैर क्षेत्रीय प्रश्न हमेशा पूछता है कि मगध साम्राज्य का गैर क्षेत्रीय राजवंश कौन सा है, तो पहला याद रखना है आपका शुंग वंश। आइए इसे कुछ इस प्रकार से नक्शे में समझें। कहाँ गए भाई नक्शा महोदय? ठीक, ये ये रहा आपका विदिशा वाला क्षेत्र, ठीक है। अवंती वाला क्षेत्र भी एक ही बनाते हो सर और विदिशा वाला क्षेत्र भी एक ही बनाते हो, तो बार बार याद रखना है कि जहाँ जो राज्य रहता है उसको मैं गोला कर देता हूँ। मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में आपका विदिशा है। मगध में पाटलिपुत्र ही जो है आपका, मतलब कि बिहार वाले क्षेत्र में इसकी राजधानी थी, लेकिन जो है आपका जैसे इसने शासन प्रारंभ किया तो आपका कहाँ ले गया राजधानी? विदिशा, ठीक है। तो गैर क्षेत्रीय राजा क्यों लेके गया विदिशा? क्योंकि ये विदिशा का ही था, ठीक है। और आपका यहाँ से सेनापति बना और सेनापति के बनने के पश्चात राजा बना और वापस जो है कहाँ ले आया अपनी राजधानी? विदिशा, ठीक है। देन आइए आगे बढ़ते हैं। कहाँ गया भाई विदिशा? इसने राजधानी बनाई अपनी। दो बार यवनों का आक्रमण हुआ इसके समय में। कौन कौन आक्रमण किए, आइए भाई देखते हैं। आपका पहले थे डेमेट्रियस और दूसरा हो गया आपका मिनांडर, ठीक है। अब जो है इसकी जानकारी क्या मिलती, यवन लोग जो है आक्रमण किए, दोनों बार हार गए इन लोग ना, दोनों बार हार गए यवन लोग, मतलब ग्रीक लोग, इंडो ग्रीक लोग दोनों बार हार गए और आपका वापस चले गए। लेकिन जब वापस जा रहे थे तो उसकी जानकारी आपका मिलती है मिलिंद पन्हो नाम की किताब से। किससे मिलती है आपका? एमपी लिख देता हूँ भाई, याद रख लेना, ठीक है। मिलिंद पन्हो जगह नहीं दिख रहा है, मिलिंद पन्हो के नाम की किताब से मिलती है, जो कि किसने लिखा है आपका? नागसेन ने लिखा है, ठीक है। अब ये क्या हुआ, ये कैसे मिलती है इसकी जानकारी? तो याद रखने का तरीका अगर देखा जाए तो किस प्रकार से है, याद रखना है कि ना जब ये जा रहे थे हार के किससे, पुष्यमित्र शुंग से, तो रास्ते में मिल गए कौन? नागसेन। और नागसेन मिल गए और ये दोनों जो है मिलने के बाद पश्चात नागसेन थे आपके बौद्ध धर्म के, और बौद्ध धर्म की इनको जो है शिक्षा देने लगे, जानकारी देने लगे, और इन्होंने क्या अपना लिया, बौद्ध धर्म अपना लिया। इसकी जानकारी किसमें मिलती है? इसकी जानकारी मिलती है मिलिंद पन्हो में, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद क्या है, यवन नेता था डेमेट्रियस, नेता नहीं भाई ये क्या लिखा गया है, ठीक है, मिस टाइपिंग होगा कुछ। पुष्यमित्र शुंग को बौद्ध धर्म का विरोधी, हाँ याद रखना है, that is most important. Pushyamitra Shunga जो है बौद्ध धर्म से बहुत ही चिढ़ता था। जैसे इससे पहले आपका महापद्मानंद, महापद्मानंद जो था आपका किसका विरोधी था? क्षत्रियों का विरोधी था, और अपना नाम रख लिया क्या, महाक्षत्रांतक, ठीक है, क्षत्रियों का अंत करने वाला। उसी प्रकार आपका पुष्यमित्र शुंग जो है किससे चिढ़ता था? बौद्ध धर्म से चिढ़ता था, और जो है बहुत सारे बौद्ध स्तूपों का इसने सर्वनाश कर दिया, मतलब कि उसको तोड़वा दिया।
लेकिन याद रखना है सांची स्तूप नोट कर सकते हो आप लोग, सांची स्तूप और आपका भरहुत स्तूप का इसने जीर्णोद्धार करवाया था, ठीक है। प्रश्न पूछा जाता है तो इसे नोट भी करना है साथ में। आगे बढ़ते हैं। पुष्य शुंग मगध का प्रथम ब्राह्मण स्थापना बताया मैंने अभी, ठीक है। किसी एक समय में अष्टाध्यायी पाणिनि जैसे दूरा ग्रंथ वैसे बताया कि पतंजलि का अष्टाध्यायी याद रखना अनिवार्य है। पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के दरबारी कवि थे और इन्होंने ही जो है आपका किसका प्रतिपादन किया, किसका मतलब आपका प्रतिनिधित्व किया, मतलब किसको संचालित किया। तो जब पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ कराया, दो मतलब घोड़े को छोड़ते थे और जहां तक के घोड़ा जाता था वहां तक के साम्राज्य में युद्ध करके आपका उसको अपना लिया जाता था, तो वो उसे कहते हैं अश्वमेध यज्ञ। और अश्वमेध यज्ञ करवाया था किसने? पुष्यमित्र शुंग ने, जिसका नेतृत्व किसने किया? पतंजलि ने, ठीक है। उसके बाद सांची का महान स्तूप का कटघरा इन्हीं ने बनाया, जैसे कभी बताया, ठीक है। अब भाई ये बेसनगर का गरुड़ स्तंभ क्या होता है, ठीक है, आओ देखते हैं, इसे समझते हैं। पहले तो इसे दिखा देता हूँ, आओ नक्शे में या आपका गूगल में देखते हैं, ठीक है। कहाँ है भाई गूगल महोदय? ठीक है भाई, इमेज नहीं रखा है उसमें, देख लेते हैं। नो थैंक्स। ओहो, आओ भाई बेसनगर लिख दो कुछ भी। ये देखो भाई, आओ इमेज में जाएं, देखो कैसा है। सबसे पहले देखो <clears throat> ये रहा आपका बेसनगर का गरुड़ स्तंभ, कौन सा आसानी से दिख रहा है, ये रहा, ठीक है। नहीं दिख रहा है भाई ये भी, ठीक है। आओ देख लेते हैं दूसरा, समय नहीं खराब करते ज़्यादा। ये वाला ठीक दिख रहा है, सामने से कोई फोटो नहीं खींचा है क्या भाई? चलो कोई बात नहीं। ये रहा, ये रहा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ, जो कि भागवत धर्म को प्रदर्शित करता है। अब ये कैसे, आइए समझाता हूँ, ठीक है। इतना समझ में आया, इतना पिक्चर दिमाग में रखना है। देन आ जाते हैं अपन वापस अपने कंटेंट में, ठीक है। बेसनगर का गरुड़ स्तंभ, इसके समय में क्या हुआ, दो बार यवनों का आक्रमण हुआ, लेकिन एक यवन जो है वो आ रहा था किस वजह से, शिक्षा हासिल करने के लिए। किसकी? बौद्ध धर्म की शिक्षा। अब भैया ये ठहरे बौद्ध धर्म के विरोधी। अब जब हेलियोडोरस नाम का एक यवन यात्री आया किसके दरबार में, पुष्यमित्र के दरबार में, तो ये जो है सिखा दिए क्या आपका भागवत धर्म। तो भागवत धर्म से रिलेटेड कौन सा स्तंभ है पूछेगा तो आपका बेस स्तंभ का गरुड़ स्तंभ, जिसे कि हेलियोडोरस पिलर या आपका हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ <clears throat> कहा जाता है, ठीक है। तो इतना याद रखना अनिवार्य है हमारे लिए। आगे बढ़ते हैं।
अगला है अग्निमित्र शुंग। अब भाई इसकी जानकारी कहाँ मिलती है, तो याद रखना है, आप कंटेंट भी देख सकते हैं और साथ में समझते हुए भी चलना है कि अग्निमित्र शुंग जो है वो थे पुष्यमित्र शुंग के बेटे, जिन्होंने प्रशासन संभाला इसके बाद शुंग वंश का। और इसकी जानकारी मिलती है आपका भारत के शेक्सपियर कालिदास की किताब मालविका अग्निमित्र। अब ये मालविका अग्निमित्र क्या है भाई, देखो आइए समझ लेते हैं। ये रहा एक नाम और ये रहा एक नाम, समझ रहे भावनाओं को, देखो समझते हैं भाई। दरअसल जब पुष्यमित्र शुंग ने आपका क्या करवाया, अश्वमेध यज्ञ करवाया, तो वहाँ से जो है उसका हमेशा प्रतिनिधित्व कौन करता था, पतंजलि करते थे। लेकिन लड़ाई कौन करता था, तो आपका अग्निमित्र शुंग करता था। अग्निमित्र शुंग बहुत दिन तक के वापस नहीं लौटे, तो पता किए भाई आखिर है कहाँ, ठीक है। तो पता किए तो ये थोड़े से क्या हो गए थे, किसी प्रेम प्रसंग में बिजी हो गए थे, ठीक है। तो वो कौन थी, जो महिला थी, जो लड़की थी, वो कौन थी, मालविका थी। तो इन्हीं दोनों की जो प्रेम कहानी है वो किसमें दिखाई देता है, मालविका अग्निमित्र में, ठीक है। तो इसे इस प्रकार से समझना है, ज़्यादा डिटेलिंग में मत जाओ और ज़्यादा वैचारिक ना हो, ठीक है। तो हमें इतना ही समझना है अभी, ठीक है। और ज़्यादा हुआ तो एक मूवी याद रख सकते हो भाई, कौन सा है शाहरुख खान का, DDLJ, ठीक, उस प्रकार से समझ सकते हो। शाहरुख खान को बना दो आपका अग्निमित्र शुंग, और क्या है हीरोइन का नाम, काजोल को बना दो आपका मालविका, इस प्रकार से समझा जा सकता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद आते हैं वसुमित्र। वसुमित्र जो है अग्निमित्र के पश्चात उसके पुत्र जो है आए, है ना। और आपका शुंग शासन इसी प्रकार से समाप्त होता है। आखिरी राजा थे आपके देवभूति, और देवभूति जो है लास्ट शासक हुए। उसके पश्चात पश्चात शुंग वंश आपका कंप्लीट हो जाता है। अब देखो शुंग वंश की मुद्रा कौन कौन सी है, तो स्वर्ण मुद्रा को कहा जाता है निष्क दिनार सुवर्ण, करसापण चांदी का सिक्का होगा, बिल्कुल सॉरी तांबे का सिक्का है। उसके बाद है पुराण अथवा धरण जो है चांदी के सिक्के हैं। तो करसापण इस समय तांबे का सिक्का था, ठीक है। करसापण कभी चांदी का हो जाता है और कभी आपका इसका हो जाता है। तो करसापण क्या है इससे पूछता है, तो ये सिक्के के रूप में जाना जाता है। तो मनुस्मृति याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो स्रोत पढ़े हैं ना उसमें मनुस्मृति याद रखना जरूरी है। मनु द्वारा लिखित मनुस्मृति इसी काल में लिखा गया है। अजंता की जो अजंता की एलोरा की जो गुफा है उसमें <clears throat> गुफा नंबर नौ और गुफा नंबर दस ये जो है शुंग काल से संबंधित है, ये याद रखना जरूरी है। इस काल में महाभारत और रामायण का संकलन हुआ है, याद रखिएगा। तुरंत ब्राह्मण धर्म स्थापित हुआ और आपका रामायण और आपका महाभारत इसी शासन काल में रखा गया। और आपका वायु पुराण दिखा हुआ है, वायु पुराण और आपका मत्स्य पुराण इसी के शासन काल में, मतलब आपका शुंग वंश के दौरान ही जो है आपका लिखा गया है, ठीक है। अट्ठारह पुराण है, उन पुराणों के द्वारा जो है ये इसमें जो दो पुराण है, वायु पुराण और आपका मत्स्य पुराण ये लिखाया गया इसकी इसमें शुंग वंश में, ठीक है। तो इतना याद रखना हमें हमारे लिए अनिवार्य है। आशा करता हूँ आप लोग को इतनी बातें समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद आता है कण्व वंश। कण्व वंश से याद रखने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा, इससे प्रश्न बहुत ही रेयर कंडीशन पूछता है। सिर्फ याद रखना है कि वासुदेव कर्ण जो है इसके संस्थापक थे, है ना। <clears throat> वासुदेव वासुदेव कण्व जिसने देवभूति की हत्या करके पचहत्तर ईस्वी में कण्व वंश की स्थापना की। इससे ज़्यादा याद रखना अनिवार्य नहीं है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है, यहाँ से प्रारंभ होता है हमारा हेलियोडोरस, मतलब आपका प्रश्न प्रश्न सत्र प्रारंभ होता है, ठीक है। अब हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है। ओके, देखते हैं क्या क्या दिया है, फटाफट प्रश्न करते हैं। संकर्षण तथा वासुदेव से, संकर्षण तथा प्रद्युम्न से, संकर्षण प्रद्युम्न तथा वासुदेव से, सब में जो है पेचीदा चीज दिया है। केवल वासुदेव से, वासुदेव से तात्पर्य है आपका भगवान विष्णु से संबंधित है, तो याद रखना है केवल किससे संबंधित है आपका वासुदेव से। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेख साक्ष्य, ओके ठीक है, तो भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेख साक्ष्य, जैसे कि मैंने बताया आपको, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख हमें प्राप्त होता है। फोटो देखे थे ना हम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा है। ओके देखो प्रश्न ऐसे पूछता है, मालविका अग्निमित्र किसने लिखा है? आपका कालिदास ने लिखा है। अभिज्ञान शकुंतलम भी लिखा है कालिदास ने, ठीक है। मेघदूतम नाम की रचना भी की है उन्होंने। उसके बाद है कुमार संभवम भी लिखा है कालिदास ने, ठीक है। उसके बाद है आपका जान, यही होगा भाई, ठीक है, जानकी हरण, जो जानकी हरण, हाँ जानकी हरण श्रीलंका के किसी विद्वान ने लिखा है, ठीक है। उनका नाम तो याद नहीं आ रहा है, देख लीजिएगा गूगल में सर्च मार के, ठीक है। ये भी एक क्या बोलते हैं काव्य रचना है, ठीक है। उसके बाद है प्रश्न क्रमांक चार, अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? तो पाणिनि द्वारा लिखी गई है, ठीक है, ये रहा आपका। आगे बढ़ते हैं, आइए। बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? देखो हेलियोडोरस जो है बौद्ध क्या धर्म का धारण करने के लिए आया था? बौद्ध धर्म, लेकिन क्या धर्म धारण कर लिया? भागवत धर्म। और वापस जा रहा था और कहाँ रहने लग गया? तो तक्षशिला में रहने लग गया, याद रखना है, ठीक है। तक्षशिला शिला का निवासी बन गया। अब जैसे मान के चलो जी, अभी वर्तमान में आप किसी जिले में रह रहे हो या किसी स्थान में रह रहे हो, अचानक आपको किसी जगह से मोह हो गया, आप वहाँ चले गए। जैसे महिलाएं अधिक अधिकतर जो है घर से शादी होके जाती हैं तो वहाँ का उनका डोमिसाइल बन जाता है, तो तक्षशिला का डोमिसाइल बन गया था इनका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो वासुदेव कण्व कण्व वंश का स्थापना हुआ। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए। ओहो पेन महोदय भी नाराज हो रहे हैं। शुंग वंश की राजधानी थी, बताया कि शुंग वंश की राजधानी क्या थी? विदिशा लिखाया होगा, ठीक है। विदिशा जो है आपका शुंग वंश की राजधानी थी। आगे प्रतिष्ठान पढ़ेंगे, आगे में बहुत सारा अभी राजधानी याद रखना है, ठीक है। अभी यहाँ कंसंट्रेट करते हैं। शुंग वंश के राजाओं का सही क्रम है, ओके ठीक है। पुष्यमित्र शुंग, अग्निमित्र शुंग, भगवत मित्र, ये कहाँ से आ गए? देवभूति, ठीक है, नहीं है। पुष्यमित्र शुंग, अग्निमित्र शुंग, वसुमित्र, देवभूति, ये भी नहीं है।
पुष्यमित्र शुंग, वसुमित्र, भगवत मित्र, देवभूति, एक प्रकार से हो गया क्या, कंफ्यूज हो रहा है। पुष्यमित्र शुंग, अग्निमित्र शुंग सही है। अब एकदम कंसंट्रेशन से पढ़ते हैं, फिर से पढ़ना पड़ा तो फिर से पढ़ेंगे। ऐसे क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूज करते हैं, ठीक है। इसीलिए तो परीक्षा के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो आपके ईगो को भी टेस्ट करते हैं, इसीलिए आराम से प्रश्न को पढ़ना होता है, ठीक है। तो ये नहीं कि उसको बार बार पढ़ पढ़ के जल्दी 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 और भूल जा रहा है दिमाग से, तो कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ ध्यान दीजिए। आखिरी वाला पढ़ रहे थे ना अपन लोग, पुष्यमित्र शुंग, अग्निमित्र शुंग बिल्कुल सही है, वसुमित्र सही है, फिर भगवत मित्र है, ये होगा आपका सही, सही ये होगा आपका भगवत मित्र। भगवत मित्र जो है इस वसुमित्र के बाद का राजा था। आगे बढ़ते हैं, आइए। काली कालिदास द्वारा रचित मालविका अग्निमित्र नाटक का नायक था, कौन था भाई? ठीक है, शाहरुख खान बताया ना, कौन था? अग्निमित्र, ठीक है। अब भाई नाराज नहीं होइएगा किसी प्रकार से, मैं सिर्फ उदाहरण देता हूँ, ठीक है, और पिक्चर देखने मत भिड़ जाना। prachin bharat में निम्नलिखित पुस्तकों में से किस एक शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है? ओके, पुस्तकों में किस एक राज शुंग राजवंश के संस्थापक, ओके मतलब कि पुष्यमित्र शुंग के पुत्र की प्रेम कहानी है, ठीक है भाई। हाँ तो ये तो हो गया मालविका अग्निमित्र होगा इसका आंसर, ठीक है। स्वप्नवासवदत्ता अलग है, मेघदूता अलग है, रत्नावली अलग है। ये प्रश्नों को मतलब आपका ये रहा आपका आखिरी, मतलब जो पिछली कक्षा में पूछा गया प्रश्न था, जो कि आपका दक्षिणी राज में उल्लेख अशोक के अभिलेख या अशोक से है, ठीक है। तो अशोक के अभिलेख में सातवाहन की जानकारी मिलती है, नहीं मिलती है, बाकी लोगों की मिलती है, चोल पांडे और सतीपुत्र की, ठीक है, चेर चोल पांडे की जानकारी मिलती है। <clears throat> अंतिम मौर्य सम्राट था, देखो भाई ये भी क्वेश्चन जो पूछा गया था, मैं पिछली कक्षाओं में नहीं पूछ पाया था, क्षमा चाहूंगा, तो यहाँ इसका आंसर है बृहद्रथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। ये रहा आज का आप लोगों का प्रश्न, मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है समाज व्यवस्था, कानून, अर्थशास्त्र या राज कार्य पद्धति से। इसे एकदम सोच समझ के सारा चीज रिवाइज करके अच्छी तरह से इसका आंसर देना है। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।